Uttar Pradesh सरकार की मंशा के अनुरूप मदरसों का सर्वे शुरू हो चुका है। कानपुर के जामे उल उलूम मदरसे में हम मौजूद हैं, जहां पर जिला अल्पसंख्यक कल्याण अधिकारी मदरसों की जानकारी को जुटा रहे हैं। शासन ने निर्देश दिया है कि गैर मान्यता प्राप्त जो मदरसे हैं उनका 12 बिंदुओं पर पूरा ब्यौरा तलब किया जाए और उसी की उसी ब्यौरे को तलब किया जा रहा है जामे उल उलूम मदरसे में। चेयरमैन स्वयं बैठे हुए हैं, सभी कागजों को देखा जा रहा है, कितने बच्चे मदरसे में पढ़ते हैं, कितने रजिस्टर हैं, कितने टीचर हैं, शिक्षक हैं और क्या-क्या काम यहाँ पर किए जा रहे हैं, इन सब की तस्दीक की जा रही है। जिला अल्पसंख्यक कल्याण अधिकारी हमारे साथ हैं, उनसे बात कर लेते हैं। बस आपसे जानना चाहेंगे किन किन पॉइंट्स की जानकारी आप जुटा रहे हैं?
आ, ये जो गैर मान्यता प्राप्त मदरसों का जो सर्वे किया जाना है उसमें हमको देखना है कि किस भूमि पे संचालित है, निजी भूमि पे है या किराएनामे पे है और किस सोसाइटी पे संचालित है, इनके यहाँ कौन सा पाठ्यक्रम चल रहा है, कितने बच्चे पंजीकृत हैं, वहाँ पे अवस्थापना सुविधाएं क्या हैं, कमरों की क्या स्थिति है, शौचालय है कि नहीं, फर्नीचर, विद्युत आदि, इन सब चीज़ों को देखा जाना है।
अभी आपने निरीक्षण कर लिया है, क्या किसी तरीके की कोई खामी आपको नजर आ रही है इस मदरसे में?
नहीं, यहाँ पे तो अवस्थापना सुविधाएं जैसा कि आप भी देख रहे हैं काफ़ी बढ़िया है और इनका मदरसा हमारे मदरसा बोर्ड से मान्यता प्राप्त नहीं है, लेकिन देवबंद देवबंद से एफिलिएटेड है और ये आलिम तक कक्षाएं संचालित कर रहे हैं।
आपसे जानना चाहेंगे चेयरमैन साहब, आपने जो जानकारियां हैं, किन किस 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 तरीके की जानकारियां अपनी तरफ से आपने दी?
देखिए, मैंने सबसे पहले तो आपको ये बताया कि ये मदरसा जामिउल उलूम जो है इसकी स्थापना 145 वर्ष पूर्व की गई थी और तब से आज तक ये मदरसा पूरे Uttar Pradesh में खिदमत अंजाम दे रहा है। हमारा जो भी एफिलिएशन है कोर्सेज़ के एतबार से वो दारुल उलूम देवबंद से है और अभी परसों दारुल उलूम देवबंद में एक मीटिंग हुई थी जिसमें मुझको भी बुलाया गया था और दारुल उलूम देवबंद में हम लोगों को सुझाव दिए गए हैं कि हम अपने मदरसे में असरी तालीम यानी primary education up to high school का प्रोविज़न करें। ये दारुल उलूम देवबंद के uh, में एक फ़ैसला लिया गया है। तो उनके उस फ़ैसले पर और क्या कहते हैं हमारी हुकूमत की भी ये ख्वाहिश है और मैं समझता हूँ गवर्नमेंट का बहुत अच्छा स्टेप है। ये सर्वे करा रहे हैं, इट्स ये बहुत अच्छा स्टेप है। इसमें बहुत से भरम मदरसों के बारे में होते हैं।
मैं वही सवाल आपसे पूछने जा रहा था कि तमाम भ्रम भी मदरसों के खिलाफ हैं और तमाम आवाज़ें भी उठती हैं कि सरकार की मंशा के खिलाफ होती बताई जाती हैं, उस पर आप क्या कहेंगे?
मैं उसके ऊपर कहूँगा कि मैं गारंटी के साथ कहता हूँ, अल्लाह के भरोसे इस बात को कहता हूँ कि हमारे जितने मदारिस हैं 99% मदारिस जायज़ तरीक़े से हैं और अगर कोई मदरसा किसी दूसरे की ज़मीन पर ज़बरदस्ती बनाया गया मदरसा ही नहीं, अगर मस्जिद भी किसी दूसरे की ज़मीन पर बनाई गई है तो उसको ढा देना चाहिए, अगर कागजात का प्रूफ कोई नहीं दे सकता है।
तो मदरसों को लेकर के सर्वे चल रहा है, शासन की मंशा के अनुरूप जिला अल्पसंख्यक कल्याण अधिकारी खुद मदरसा मदरसा जा रहे हैं, बारह बिंदुओं को जुटाया जा रहा है, पूरा ब्यौरा तलब किया जा रहा है। चेयरमैन जो हैं वो खुद आगे आकर के बता रहे हैं और ये भी कह रहे हैं कि सभी मदरसे गैर मान्यता प्राप्त जो हैं वो ठीक ढंग से चल रहे हैं और सर्वे का समर्थन भी कर रहे हैं।
Kanpur से कैमरामैन पंकज निगम के साथ रतीश त्रिवेदी, ABP Ganga.
एक बात और मैं कहना चाहूँगा आपके माध्यम से, एक बात और कहना चाहूँगा। पंद्रह अगस्त जो अभी बीती है, माननीय पचौरी जी जो हमारे सांसद हैं, उन्हीं ने आके यहाँ झंडारोहण किया और उनके समक्ष हम लोगों ने एक ये निर्णय लिया कि हम अपने मदरसे में ये तालीम तो दे ही रहे हैं, इंशाअल्लाह जल्दी मॉडर्न एजुकेशन भी इसमें शामिल करेंगे, मगर उसके साथ ही हम जॉब ओरिएंटेड टेक्निकल इंस्टीट्यूट भी कायम कर रहे हैं, जिसमें तीन महीने का समय है और पचौरी जी के हाथों उसका उद्घाटन होगा और उनकी जो क्या कहते हैं उनकी सांसद निधि है उससे योगदान भी वो करेंगे।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।